नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम राधिका है और आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को गुड मॉर्निंग, क्योंकि सुबह का टाइम हो रहा है और सुबह सुबह देखिए मैं लग गई हूँ अपने घर के कामों में। मैंने झाड़ू कर लिया है और अभी ना बच्चों की आज स्कूल थी तो वो सारा काम हो गया है, बच्चे स्कूल चले गए हैं और अयांश अभी सोया हुआ है। तो मैंने सोचा कि मैं फटाफट अपने काम कर लेती हूँ, फिर नहा धो के अपना पूजा वगैरह कर लूँगी जल्दी से और उतने टाइम तक अयांश सोया रहेगा। तो अयांश अगर उठ जाता है तो फिर मुझे ना उसके पीछे लग लगना पड़ता है, क्योंकि फिर वो उसको भूख लग जाती है उठते ही, तो उसको मैं फिर मैं कुछ देती हूँ खाने के लिए या फिर कुछ ऐसे उसके साथ रहना पड़ता है, तब जाके वो मानता है। फिर थोड़ा सा मेरा काम लेट होने लगता है morningroutine फिनिश करने के लिए। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ना मैं लगा रही थी पोछा और आप सभी के पिछले वीडियो में इससे जो पहले वाला वीडियो गया था उसमें काफ़ी सारे कमेंट आए थे कि मेरा ये नया घर है और बहुत अभी नए नए जो सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं उन लोगों को नहीं पता है कि ये मेरा अपना घर है या किराए का घर है। तो फ्रेंड्स मैं उनको बताना चाहती हूँ ये हमारा अपना घर है और ये मेरा नया ही घर है। तो हम यहाँ पे दशहरे के दिन अक्टूबर में गृह प्रवेश करके आए हुए थे, तो उसी के लिए कमेंट आया था कि नया घर है और पूरा घर मेरा इतना ज़्यादा गंदा कैसे हो गया है। तो फ्रेंड्स गंदा होने का कारण यही है, हम लोग अयांश को तो दिन भर देखते ही हैं, साथ में आदित्य भी देखता है, आशी भी देखता है, लेकिन पता नहीं उसके हाथों में कैसे पेंसिल या फिर कलर कैसे उसके हाथ में आ जाता है। अगर छोटा सा भी आ गया ना तो वो दीवालों में लिखने लगता है। उसकी एज ही यही है लिखने का, ऐसे मतलब खेलने का। तो ये वाइट दीवार है ना तो तुरंत दिखता है दीवारों पे, तो जहाँ तक हो सकता है अगर पेंसिल का रहता है ना तो मिट, मिटा देते हैं, लेकिन पेन वगैरह उसको हर जगह से वो ना चढ़ चढ़ के उतारता है। ढाई साल का होने चला लेकिन बहुत तंग करता है, अभी सबसे ज़्यादा तंग कर रहा है। कुछ भी रहेगा वो दीवार में लगने लगाता ही है, तो हम उसको देख नहीं पाते हैं जब तक वो अपना काम कर लेता है। तो अभी उसको हम लोग सिखाते हैं कि मत करो मत करो, तो वो उतने टाइम तक कर लेता है और वो भूल जाता है उसको, मैं मतलब खेलता है वो। तो मेरी दीवारें इतनी ज़्यादा इसी वजह से गंदा हो गया है क्योंकि अयांश ने कलर पेंसिल जहाँ उसके हाथ, और वो ऐसे खेलता भी है ना तो पानी हाथ में है तो हाथों छोटे छोटे हाथ के पंजे मतलब कि लग गए हैं। अब वाइट दीवार है तो मैं बचा नहीं सकती, तो इसी वजह से भी हमने ये कलर नहीं करवाया था क्योंकि कलर में हमारा बहुत ज़्यादा बजट गिर रहा था उसमें और मतलब कि बहुत महँगा हमें लग रहा था उस टाइम। तो हमने सोचा कि अभी हम लोग एक डेढ़ साल दो साल ऐसे ही रहेंगे, पूरे थोड़ा बहुत और गंदा भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, बच्चे तब तक समझ, आदित्य आशी मेरे समझदार है, लेकिन अयांश को मैं सिखाती हूँ, ऐसा नहीं कि नहीं सिखाती हूँ, और कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को गंदा आदत तो सिखाएंगे नहीं।
तो फ्रेंड्स देखिए अभी जो है सो है, थोड़ा बहुत और गंदा होगा तो मैं वाइट पेंट लाकर इसे करूँगी कवर, लेकिन अभी तो हो ही जाएगा फिर कुछ दिन बाद, जब तक कि समझदार नहीं होगा तब तक हम लोग इस घर को अभी पेंट कर, करेंगे नहीं, क्योंकि कोई फ़ायदा ही नहीं है करके। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स अभी ना मैं बाहर आ गई हूँ और मैंने पूरे घर में पोछा वगैरह लगा लिया है और बस यहाँ पर मैं धो देती हूँ, क्योंकि हमारे इधर अभी क्या हो गया मुझे समझ में नहीं आ रहा है। धूप तो होती है सुबह सुबह, लेकिन शाम को बहुत ज़्यादा बारिश आंधी तूफ़ान लगा ही रहता है। तो वैसे भी नहीं भी आंधी तूफ़ान आता है तो ये खुला एरिया, तो यहाँ पर मैं पहले भी बता चुकी हूँ, मुझे आ, मैं यहाँ पर धोना ही पसंद करती हूँ। धो देती हूँ ना तो दिन भर साफ़ रहता है। फिर बच्चे यहीं पर खेलते हैं आंगन में, मैं भी कभी कभी, अभी तो नहीं धो, गर्मी लगने लगी है तो वरना मैं सब्ज़ी वगैरह कट यहीं पे करती हूँ खुले में, मुझे अच्छा लगता है। जब दिन भर हम लोग घर में घुसे घुसे रहते हैं ना तो बाहर भी आ, काम कर लेती हूँ, तो इसी वजह से मैं यहाँ पर सोचती हूँ कि धो दूँगी तो दिन भर क्लीन रहेगा, साफ़ रहेगा।
यहाँ पर ना देखिए फ्रेंड्स, मैं ना सुबह सुबह पानी डाल देती हूँ, बहुत तेज़ धूप थी तो जैसे कि मैं उस घर से ना कुछ पौधे ला के लगाई थी, लेकिन कुछ मुरझा गए और एक आध बाकी है, तो मैंने सोचा कि पानी डाल देती हूँ रोज़ रोज़, वरना फिर ये भी जो बचा है वो भी कहीं मुरझा मुरझा के मर ना जाए। तो बस उसी में मैं पानी डालने गई थी बाहर और अभी देखिए मेरा सारा ख़त्म काम करके नहाने ही जा रही थी। तो यहाँ पर मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये है अगारो का Regency multi cook kettle with steamer के साथ मुझे मिला है। इसमें हम दाल, चावल, एग बॉईल कर सकते हैं और काफ़ी सारा जो बॉईल वाला चीज़ें जो बनती है उसमें हम सब चीज़ बना सकते हैं। तो मैं 1.2 लीटर के कैपेसिटी के साथ आता है, डबल लेयर के साथ ये मुझे मिला है और काफ़ी अच्छा है। देखिए मैंने कितना डिलीशियस दाल बनाया है। और फ्रेंड्स आम केटल जो रहता है ना उसमें सिर्फ हम लोग पानी गर्म कर सकते हैं और चाय बना सकते हैं, लेकिन ये बहुत तरह की इसमें कुकिंग कर सकते हैं। अगर आप भी इसको लेना चाहते हैं तो लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ना बच्चे स्कूल से आ गए थे, इन लोगों का एग्ज़ाम था ना तो बहुत जल्दी इनकी छुट्टी हो गई थी। आ, ये साढ़े ग्यारह बजे आ गए थे। और यहाँ पर देखिए <laughs> आज ये लोग बाइक से आए ना तो इसी वजह से हेलमेट पहन के पहनना पड़ पड़ा है दोनों बच्चों को। और यहाँ पर देखिए कुछ ही देर बाद ये लोग खाना वगैरह खाते हैं और बस यहाँ पे बारिश होना स्टार्ट हो जाता है। मैंने पैदान वगैरह धो के यहीं पे देखिए सुखाया था, इतनी तेज़ हवा आंधी आई कि सब गिर गया और बारिश होना स्टार्ट हो गया। बहुत तेज़ हवा चली इससे पहले, उसके बाद बारिश हो रही है और इतनी तेज़ बारिश हो रही थी ना जैसे कि बाढ़ ही आ जाएगा। तो फ्रेंड्स फिर उसके बाद हमने कुछ व्लॉग वगैरह शूट नहीं किया और ऐसे ही अभी मौसम हो रहा है, एक झरोके से आता है हवा आंधी और बहुत तेज़ बारिश होती है, फिर वो बारिश ना रुक जाती है और पता ही नहीं चलता कि कुछ देर पहले इतनी तेज़ भयंकर आंधी तूफ़ान होकर और बारिश हुई है।
तो यहाँ पर देखिए बच्चे कितने खुश हो गए, हो जाते हैं तुरंत ही बारिश में। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं आप सभी को मौसम दिखा रही थी, कितना अच्छा हो गया था। उसके बाद देखिए अभी ना इवनिंग का टाइम हो रहा था और मैं जा रही हूँ मार्केट। मुझे, मैं काफ़ी दिनों से प्लानिंग बना ही रही थी कि मुझे मार्केट जाना है, क्योंकि मुझे घर के लिए बहुत सारी चीज़ों को ख़रीदना है और मैंने ख़रीद लिया। तो अभी हम लोग वापस जा रहे थे। जा, बहुत सारी चीज़ें मैंने नहीं ख़रीदी, लेकिन वो बहुत ज़रूरी चीज़ थी क्योंकि उसी के बिना ही मेरे सारे काम अटके हुए थे। तो यहाँ पर हम लोग ना गर्मा गर्म चाट खा रहे हैं और यहाँ पर बस अभी हम लोग खा के और निकलेंगे घर, फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने क्या-क्या ख़रीदा है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर ना मैं ले रही, मुझे खाने का मन कर रहा था पापड़ी चाट, तो बस अभी हम लोग यहाँ पे पापड़ी, पापड़ी चाट गर्मा गर्म खाते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैं मार्केट से आ गई थी काफ़ी देर पहले। उसके बाद अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या-क्या चीज़ें ली है मार्केट से। तो फ्रेंड्स मैंने बहुत दिनों से मुझे ना कमेंट भी आते थे और मुझे इस घर के लिए ज़रूरत भी थी, जो कि बहुत ज़रूरी चीज़ थी, और वो है मेरे किसी भी घर में पर्दे नहीं लगे हुए हैं और मैंने लगाए हुए भी है ना, तो कैसे मैं भी आपको दिखाती हूँ। देखिए ये मेरा पुराने वाले घर का था ये रोड, तो इसी तरह लगा हुआ है, मतलब ये टेम्प्रोरी मैंने लगा दिया है क्योंकि रोशनी आती है दिन में, तो इस वजह से, और एक पर्दा भी रहना चाहिए, तो ये मेरे पास था नहीं। ये देखिए फ्रेंड्स, तो अभी आ, मैंने देखिए खरीद के खिड़कियों की साइज, ये मेरा ना साइज चार फीट है, तो खिड़की का चौड़ाई, तो उसके हिसाब से फिर ये हमने एक्स्ट्रा कर वो किया है, ये मतलब चार फीट से ज़्यादा ही है, साढ़े चार फीट से ज़्यादा ही है ये फ्रेंड्स। तो क्योंकि वो साइड साइड में थोड़ा निकला रहता है ना तो अच्छा लगता है। तो इस टाइप का देखिए, ये देखिए एक ये है और ये, और ना हमने तीन हमारे हो गए, हमें तीन की ज़रूरत थी। एक तो इस रूम में लगा हुआ है तो वो थोड़ा ज़्यादा ही लंबा है, और उसके बाद एक छोटे वाले रूम में और एक लिविंग रूम में, तो इतना लग जाएगा, और एक इस रूम में लग जाएगा। तो मुझे तीन की ज़रूरत थी, तो तीन की मैंने ले लिया है। और ये अभी मेरा एक्स्ट्रा बच गया है, और एक इसमें से ये देखिए ये इसी में से कटा है, क्योंकि ये मैं पुराने घर पे ये लगाई थी ना, लंबा सा दीवार था, वो अच्छा नहीं लगता था, बहुत ज़्यादा उसमें सीलन थी, तो इसमें से एक ये इतना लंबा बच गया, तो ये कटवा के लाए हैं। और उसके बाद ये तीन हमने सेम साइज के लाए हैं क्योंकि तीन की ही ज़रूरत थी। फ्रेंड्स ये ना पर्दों में लगाने के लिए कुछ इस, इस तरह का है, ये देखिए ये पर्दों के किनारे किनारे जो लगता है ना, देखिए ये, ये वाला है, वहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे डिजाइन थे, काफ़ी सुंदर सुंदर थे। तो फिर ये वाला मैंने सोचा कि जल्दी ख़राब भी नहीं होगा और जल्दी गंदा भी नहीं होगा। ये देखिए ये लकड़ी का है और सुंदर लगेगा, अभी मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। और इसके साथ ही ना हमें ये मिले हैं लगाने के लिए हुक, ये देखिए ये जितने पीस है ना, एक में तो ये दो लग जाएंगे साइड साइड में, और फिर ये भी है, और इसके साथ ये सारी कीले वगैरह आई है। देखिए फ्रेंड्स इस टाइप का,
तो पर्दे मैंने ख़रीदे हैं और बहुत सारे मैंने घर के, अपने घर को सजाने के लिए बहुत सारी चीज़ें भी ली है। उसको मैं आप सभी को किसी और वीडियो में दिखाऊँगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये और भी है क्योंकि इसकी मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। और मेरे जो ये वाले बच गए हैं ना दो एक्स्ट्रा, ये मैं जैसे कि यहाँ पे बेडरूम में मेरा ये जो रेक है ना उसको कवर करने के लिए यहाँ पर भी दो लगेगा, इसीलिए हमने ये छः टोटल हमने चार चार आठ आठ लिया है मैं, हमने। ये इस इस बॉक्स में चार है और देखिए फ्रेंड्स इस बॉक्स में चार है, ये देखिए इस बॉक्स में चार है, तो अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा अभी मैं लेट से ही ये काम कर रही हूँ, जो कि मुझे काफ़ी दिन पहले कर देना चाहिए था। और ये देखिए हम लगा के ही देख रहे थे। और ये देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इस तरह से लगा के देख रही थी कैसा लगेगा, तो कुछ इस तरह से लगेगा ये साइड साइड में, और बीच में पर्दा रहेगा तो काफ़ी अच्छा लगेगा लगने के बाद। और मैंने पर्दे वगैरह ना कुछ मैंने ऑनलाइन लिया है, कुछ मैंने ऑफलाइन लिया है, तो उसके हिसाब से यहाँ के लिए तो पर्दा है, रूम्स के लिए पर्दा है, बस मुझे लिविंग रूम के लिए चाहिए और एक ये यहाँ पे चाहिए गैलरी के लिए।
ये वाला जो था ना फ्रेंड्स, ये मैंने अमेज़ोन से लिया है और काफ़ी अच्छा निकला, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी और इसके साथ मुझे सारा ये पूरा सेट मिला है, तो ये मुझे बहुत बेस्ट लगा।
तो मुझे और भी चीज़ें लेनी है मार्केट से, तो जैसे जैसे मैं शॉपिंग करते जाऊँगी वैसे वैसे घर को डेकोरेट करते जाऊँगी। तो पहले जो चीज़ें मैंने ऑनलाइन मंगाई है ना वो चीज़ें मेरे पास डिलीवर हो जाएगी, हो भी गई है और एक आध चीज़ रह गई है, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ही शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आप सभी को मेरा ये छोटा सा शॉपिंग? अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे अच्छे से नए वीडियो के साथ। Bye bye.